गंजापन, बॉल्ड पैचेस, टाइम से पहले बालों का सफेद होना सब ठीक हो जाएगा सिर्फ भिंडी के इस तेल से। ये तेल जड़ से बालों को मोटा करता है, उनको रस्सी से भी मजबूत बना देता है। हेलो दोस्तों, welcome again to your YouTube channel Beauty Secrets Hindi. कैसे हैं आप सब? होपफुली अच्छे होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। Bald patches, receding hairlines, front hair baldness, ये सभी चीज अगर आप फेस कर रहे हैं तो आज आप सही जगह आए हैं, क्योंकि आज का वीडियो आपके बहुत काम आने वाला है। रिसीविंग हेडलाइंस, अगर आपके भी फ्रंट साइड हेयर झड़ चुके हैं और आपकी हेडलाइंस दिख रही है, यानी सर की स्किन दिखने लगी है, इट मीन्स आपको सीवियर Hair Fall हो रहा है, जिसका अगर टाइम से पहले इलाज नहीं करते तो ये गंजापन ला सकता है। सीवियर Hair Fall कंडीशन में हमें completely chemical based shampoo, serum, product जितनी भी चीज़ें होती हैं सबको अवॉइड करना चाहिए और नेचुरल उन चीज़ों को ढूंढना चाहिए जो एक्चुअली हमारे बालों के लिए फ़ायदेमंद है। ऐसे ही कुछ नेचुरल इंग्रेडिएंट्स जो आपके बालों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होती हैं और इनका एप्लीकेशन करके हम अपने बालों को दोबारा से उगा सकते हैं और उनको कमज़ोर से मजबूत बना सकते हैं। वेल गाइज, मैं बनाने वाली हूँ मल्टी बेनिफिट्स वाला लेडी फिंगर ऑयल यानी भिंडी का तेल। तो इसके लिए हमें यहाँ पर क्या करना होगा, हमें यहाँ पर चाहिए होगी एक से दो भिंडी। भिंडी बालों में स्ट्रेंथ देती है क्योंकि इसमें vitamin C, vitamin A, iron, calcium, magnesium होता है और कई सारे इंपॉर्टेंट पोषक तत्व इसमें होते हैं जो हमारे बालों की हेल्थ का ख्याल रखते हैं। अगर बालों में बिल्कुल भी चमक नहीं है तो ऐसे में आप भिंडी का जेल अपने बालों में लगा सकते हैं। एक या दो भिंडी लेकर दूसरी चीज़ हमें यहाँ पर चाहिए होगी लौंग, चार से पाँच। लौंग में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है, ये हमारे बालों को जड़ों से साफ रखती है, डैंड्रफ नहीं होने देती और लौंग के अंदर हेल्दी हेयर ग्रोथ के लिए कई सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जिससे हेयर थिनिंग कम होती है और हेयर रीग्रोथ में मदद मिलती है। तो चार से पाँच लौंग लेकर आपने भिंडी में इस तरीके से लगा लेनी है। अब इस भिंडी को बर्तन में रखेंगे और इसमें एक चम्मच कलौंजी डालेंगे। कलौंजी कम उम्र में बालों का सफेद होना रोकती है और इसमें कई सारे अमीनो एसिड्स होते हैं जिससे हम अपने बालों की लेंथ, हेल्थ दोनों बढ़ा सकते हैं और बालों को पॉल्यूशन, डर्ट से बचा सकते हैं। कलौंजी डालकर थिक हेयर ग्रोथ के लिए हमें इसमें डालना होगा एक चम्मच कैस्टर ऑयल, अरंडी का तेल। ये ऑयल हम एक बार बनाकर एक बार में ही लगाएंगे, यानी इसको आपने स्टोर नहीं करना है, तुरंत बनाना है और तुरंत लगाना है। कैस्टर ऑयल इसको बालों का राजा कहा जाता है। सर से पीछे जाती हुई हेयरलाइंस, हेयर थिनिंग वाली जगह पर ये दोबारा से नए बाल रीग्रोथ कर देता है और सबसे खास बात ये कि ये हेयर कंडीशनिंग भी करता है। कैस्टर ऑयल डालकर मैंने इसमें डाला है सरसों का तेल। आई थिंक इसके बेनिफिट्स मुझे बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि सरसों का तेल सबसे ट्रस्टेड ऑयल है, बालों के लिए सेफ भी है और इसके फायदे हम अपने नानी दादी के बालों को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं उनके बाल कितने स्ट्रांग, मजबूत और काले घने हुआ करते थे। तो दो चम्मच सरसों का तेल ऐड करके इसको लो फ्लेम पर रखेंगे और धीरे-धीरे इस तेल को पका लेंगे। जब भिंडी ब्राउन हो जाएगी तो आपने गैस बंद कर लेना है और तेल को ठंडा कर लेना है।
इस ऑयल का एप्लीकेशन जब भी आप करते हैं तो आपके बाल साफ होने चाहिए। ऑयल अलग से आप स्ट्रेन कर लेंगे और उसके बाद अपने साफ बालों के सिर्फ रूट्स में आपने अप्लाई करना है इसको, क्योंकि बॉल्ड पैचेस भी आपको रूट से ही होता है, बाल जड़ से ही टूटते हैं, तो सिर्फ रूट्स में अच्छे से फिंगर प्रेशर से मसाज करेंगे। इस ऑयल का एप्लीकेशन आप जब भी करते हैं तो आपके बाल साफ होने चाहिए। ऑयल अलग से स्ट्रेन कर लेंगे और उसके बाद साफ बालों के रूट्स में, क्योंकि बॉल्ड पैचेस हमें रूट से ही होता है, बाल जड़ से ही टूटते हैं, तो सिर्फ जड़ों में अच्छे से फिंगर प्रेशर से मसाज करेंगे ताकि जिस जगह आपकी हेडलाइन दिखने लगी है वहां ब्लड सर्कुलेशन बढ़े और आपकी जल्दी से हेयर आने लगे। कम से कम पाँच मिनट अच्छे से मसाज करने के बाद उसके बाद अपने बालों को टाइट से बांध लेना है और ऑयल हमें नाइट में लगाना है और ओवरनाइट इसको रखना है। नेक्स्ट डे आप हेयर वॉश करेंगे। इस ऑयल को बनाने के लिए मैंने जितने भी इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड किए हैं, भिंडी, लौंग, कलौंजी, कैस्टर ऑयल, सरसों का तेल, सभी आपके बालों के लिए काफ़ी ज़बरदस्त है, मैजिकल है। इसके इतने बेनिफिट्स हैं कि एक सेपरेट वीडियो भी अगर एक एक पर बनाया जाए तो वो भी कम पड़ जाएगा। तो ज़रा सोचिए ये तेल आपके बालों में क्या मैजिक करने वाला है। इन कंडीशन सर में बाल नहीं है, बिल्कुल गंजापन आ चुका है, देन अल्टरनेट डे यानी एक दिन छोड़कर एक दिन आपने ये तेल लगाना है बालों में, ज़्यादा नहीं, एक महीना आप लगा लीजिए, पंद्रह दिन में आपके छोटे छोटे बेबी हेयर्स आपको दिखने लगेंगे। अगर आपको बालों से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं है तो अपने बालों को मोटा रस्सी जैसा मजबूत करने के लिए आप अपने बालों में इसे लगाएं। और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करते जाइएगा।